Hello guys, welcome to our channel Education Tak 24x7 में। इस वीडियो में बात करने वाले हैं Rajasthan patvari 2021 की एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में, और साथ ही हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं प्रीवियस ईयर की कट ऑफ के बारे में। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं गाइज। तो गाइज ट्वेंटी थर्ड और ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर को पूरी चार शिफ्ट में आपका पेपर संपन्न किया जा चुका है। पहले ही कट ऑफ को लेकर लोगों में बहुत ज़्यादा टेंशन है, कहीं 240, 250 कट ऑफ ना चली जाए, हमारा सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा। तो पूरे प्रूफ के साथ इस वीडियो में बताने वाला हूँ किसका कितना कट ऑफ जाएगा, कैटेगरी वाइज आपका सेफ स्कोर क्या रहने वाला है। तो गाइज टेंशन मत लीजिए और बहुत ही लो आपका स्कोर जाने वाला है। और गाइज patvari 2021 का रिजल्ट आपका कब आने वाला है इसके बारे में भी इस वीडियो में लास्ट में चर्चा करूंगा। अब गाइज जिनको लगता है पेपर बहुत ज़्यादा इजी था, तो पेपर इजी था गाइज, लेकिन हर शिफ्ट का पेपर इजी नहीं था। जैसे 24 तारीख का सेकंड शिफ्ट का पेपर आप देख लीजिए, बहुत ज़्यादा लेंदी था, बहुत ज़्यादा लेंदी पेपर था उस चौबीस तारीख की सेकंड शिफ्ट का। इसकी वजह से काफ़ी लोगों को नुकसान भी हुआ। टोटल क्वेश्चन इस एग्जाम में आए थे गाइज 150, जो कि थ्री हंड्रेड मार्क्स के थे, ये तो सबको पता है। लेकिन 300 में से कितना कट ऑफ आपका जाएगा, 230, 240, 250, इसके बारे में इस वीडियो में चर्चा करने वाला हूँ। नेगेटिव मार्किंग ही बहुत ज़्यादा है गाइज, वन थर्ड आपका नेगेटिव मार्किंग है, जो कि बहुत ज़्यादा है गाइज। जो लोग कहते हैं 140 क्वेश्चन में अटैम्प्ट किए, 130 क्वेश्चन किए, उनको ये पूछो ना कि भी आपके क्वेश्चन कितने राइट है, वो मायने रखता है guys. Okay guys, Rajasthan patvari आपकी वैकेंसी टोटल आई थी फोर फोर टू वन, चौवालीस सौ इकसठ आई थी पहले, बाद में अमेंड करके तिरपन सौ अठहत्तर, फाइव थ्री सेवन एट कर दी गई थी गाइज। और टोटल आपकी इस एग्जाम में स्टूडेंट अपीयर हुए थे फिफ्टीन लाख के अराउंड, करीब करीब आपके पंद्रह लाख लोग अपीयर हुए थे इस एग्जाम में। ओके गाइज, तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम हो, न्यू हो, तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस करना गाइज, जिससे आपको पटवारी से रिलेटेड नेक्स्ट वीडियो और अन्य वैकेंसी, राजस्थान में आने वाली वैकेंसी के लेटेस्ट अपडेट आपको नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइज आपका Rajasthan patvari प्रीवियस ईयर की कट ऑफ के बारे में आपको सबसे पहले बता देता हूँ। कैटेगरी वाइज मैंने आपको यहाँ दिखा रखा है, जनरल जनरल की मेल की कट ऑफ गई थी गाइज one ninety six point double one, जो कि करीब करीब सिक्सटी फाइव परसेंट के आसपास थी गाइज। और फीमेल का कट ऑफ आपका गया था वन सेवेंटी, जो कि फिफ्टी सिक्स परसेंटेज था। और ओबीसी का आपका कट ऑफ था गाइज मेल का वन नाइन्टी थ्री, फीमेल का था वन सिक्सटी थ्री, एससी का आपका मेल का था वन सिक्सटी एट एंड फीमेल का था वन थर्टी टू, जो कि गाइज एवरेज न ज़्यादा हाई है न ज़्यादा लो है। और इस इसके बाद में आपको इस साल की एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितनी रह सकती है उनके बारे में मैं बताने वाला हूँ, तो वीडियो में बने रहे हमारे साथ लास्ट तक। ओके गाइज, एसटी का मैं बता देता हूँ, प्रीवियस ईयर का मेल का एक आपका कट ऑफ गया था वन सिक्सटी एंड फीमेल का गया था वन थर्टी सेवन।
और विडो कैटेगरी में आपका गया था वन फिफ्टी एट आपका मार्क्स चाहिए था आपको, ट्वेंटी परसेंट इसका रहा था। ओके गाइस, स्पोर्ट्स कोटा में आपको वन थर्टी फाइव मार्क्स पे आपका सिलेक्शन हो गया था पिछली बार, और जिसका फोर्टी फाइव परसेंट था। ओके गाइस, डाइवोर्स कैटेगरी में आपको वन ट्वेंटी आपको मार्क्स लाना ज़रूरी था, फोर्टी परसेंट था जो कि, और एक्स सर्विस मैन जो कि sixty nine point seven four आपका मार्क्स आपको रिक्वायर्ड थे, जो कि ट्वेंटी थ्री परसेंट था। ओके गाइज, ये मैंने आप इस वीडियो में बता दिया है Rajasthan patvari प्रीवियस ईयर की कट ऑफ के बारे में। तो चलिए गाइज, मैं नेक्स्ट आपको बताता हूँ इस साल का, इस साल जो अभी एग्जाम हुआ था इसका कट ऑफ के बारे में, एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितनी जा सकती है इसके बारे में भी आपको कैटेगरी वाइज बता। Okay guys, Rajasthan patvari 2021 expected cut off जो कि जनरल की कितनी जा सकती है, मेल की one eighty, one double eight से लेके वन नाइन फोर के करीब करीब आपकी रहने वाली गाइज, और फीमेल की वन डबल सिक्स से वन सेवन वन के आसपास, बिल्कुल यही आपकी कट ऑफ रहने वाले गाइज। और नेक्स्ट आपको मैं बता देता हूँ ओबीसी की जनरल का आपको मैंने ये बता दिया, ओबीसी की आपको मैं बता देता हूँ मेल की आपकी वन एट्टी सेवन से लेके one ninety, ninety, ninety one के करीब करीब, और फीमेल की वन सिक्सटी फोर से वन डबल सिक्स के करीब करीब रहने वाली है आपकी गाइज। और नेक्स्ट है आपको मैं बता देता हूँ एससी कैटेगरी की, एससी कैटेगरी आपकी मेल की 172 से 174 के अराउंड एंड फीमेल की 135 से लेके 138 के करीब आपकी कट ऑफ रहने वाले गाइज। ओके, नेक्स्ट कैटेगरी आपको मैं बताता हूँ एसटी कैटेगरी की आपकी कट ऑफ रहने वाली है एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो कि मैं आपको बता देता हूँ मेल की 163, 4, 5, 6 के करीब करीब आपकी रहने वाली है, 166 आपकी हाईएस्ट रहने वाले गाइज, इससे ज़्यादा जा ही नहीं सकती गाइज। और फीमेल का आपको मैं बताता हूँ वन फोर्टी, वन फोर्टी के around around one forty, forty one, maximum one forty one. Okay guys, next category का आप मैं बता देता हूँ वीडियो कैटेगरी में आपको 60 से लेकर 62 मैक्सिमम आपकी ये कट ऑफ रहने वाली है मैक्सिमम गाइज। एंड नेक्स्ट मैं बता देता हूँ डाइवोर्स कैटेगरी में आपको 125 से लेकर 127 मैक्सिमम कट ऑफ आपकी ये रहने वाली है 125 से लेकर 127 के करीब करीब। और नेक्स्ट कैटेगरी आपकी एक्स सर्विसमैन, जो कि एक्स सर्विसमैन कोटा के थ्रू आते हैं, उनको आपको कट ऑफ जा सकती है 72 एंड 73, ये हाईएस्ट है गाइज, इससे ज़्यादा नहीं जाएगी। 72 से 73 जा सकती है, ये 70 भी जा सकती है गाइज। ये मैंने आपको मैक्सिमम बताया 72 से लेकर 73 के करीब करीब। और नेक्स्ट है आपका कैटेगरी स्पोर्ट्स कैटेगरी में आपको 140 के अप्रोक्स आपके नंबर आ रहे हैं तो आप श्योर हो जाइए कि आपका सिलेक्शन पक्का होगा गाइज। स्पोर्ट्स कैटेगरी में आपका 140 आपको आ रहे हैं नंबर, तो आपका सिलेक्शन पक्का है गाइज। ओके गाइज, रिजल्ट के बारे में मैं आपको बता देता हूँ रिजल्ट आपका कब आएगा, इस एग्जाम का रिजल्ट कब आने वाला है। तो गाइज आपका दीपावली के वन वीक के with in with in one week के अराउंड आपका दीपावली के बाद आपका रिजल्ट आने के पूरे पूरे चांसेज है गाइज। ओके गाइज, ये था आपका Rajasthan patvari 2021 के कट ऑफ के एनालिसिस का वीडियो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पे फर्स्ट टाइम हो, न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको नेक्स्ट वीडियो पटवारी की एग्जाम से रिलेटेड और अदर राजस्थान वैकेंसी से रिलेटेड वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।